दोस्तों welcome to IAS PCS home. आज हिस्ट्री का ये सेकंड लेक्चर है, जिसमें मैं आप लोगों के लिए Anglo-French war यानी Carnatic war लेकर आया हूँ कि Carnatic war क्यों हुआ और कब कब हुआ और इससे क्या क्या क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, तो इस पर जो है मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो आप लोग ध्यान से इस लेक्चर को देखेंगे। और मैं पहले भी लेक्चर करा चुका हूँ हिस्ट्री का, फर्स्ट लेक्चर जो यूरोपियन का आगमन था भारत में, किस क्रम में वो आए और फैक्ट्री कहाँ कहाँ इस्टेब्लिश किए। और मैं ये आप लोगों को साइंस और हिस्ट्री और Bihar स्पेशल जो है सिक्सटी एथ और सिक्सटी नाइन्थ BPSC के लिए कोर्स करा रहा हूँ, ये चल रहा है मेरा। आप लोग इसे पूरा देखें, सारे लेक्चर देखें, मैं डाल रहा हूँ लगातार यूट्यूब पर। और जो भी मैं करा रहा हूँ वो आपको पहले भी पूछे गए हैं क्वेश्चन और इसी में से पूछे जाएंगे, जो जितना मैं क्वेश्चन आपको करा दूंगा इन तीनों सब्जेक्ट से। तो आप लोग चैनल को सपोर्ट करें और ये देखते रहें वीडियो। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि फर्स्ट Carnatic war जो है कब हुआ था। तो फर्स्ट Carnatic war जब हुआ स्टार्ट, तो दोनों में धीरे धीरे तो सारी पावर, यूरोपियन पावर ख़त्म हो गई, पुर्तगीज़, डच वगैरह, तो दो ही जो है मेन पावर बच गए, एक French बच गया और एक British. और दोनों चाहा कि हम जो है अपना अपना सत्ता स्थापित करें भारत में, और दोनों जो है प्रतिद्वंदी बचे थे। और दोनों का जो था कि कौन संघर्ष करने लगे, कौन सर्वोच्च है भारत में, तो वो और जिसकी वजह से वो दखल करने लगे इंटरनल मैटर में। जब मुगल सत्ता कमज़ोर हो गई और नई नई रियासतें बन गई तो उसमें दखल करने लगे और अपना जो है इस्टेब्लिश करने लगे। ये शुरू हुआ था Carnatic war जो है आपको दक्षिण में जो है स्टार्ट हुआ था कि दक्षिण में स्टार्ट होने की वजह से Carnatic war जो है दक्षिण में उथल पुथल मचे हुआ था सत्ता को लेकर। तो पहला Carnatic war जो शुरू हुआ वो सबसे पहले तो शुरू हुआ कि आप देख सकते हैं 1740 में ऑस्ट्रियन वार शुरू हो गया था। ऑस्ट्रियन वार शुरू हुआ 1740 ईस्वी में, ऑस्ट्रियन सक्सेशन ऑफ वार, वहाँ राजा मर गया और वहाँ गद्दी को लेकर लड़ाई होने लगी, जिसकी वजह से जहाँ भी कहीं शुरू होता था तो French और इंग्लिश जहाँ जहाँ थे वो लड़ने लग जाते थे। तो जब 1740 में शुरू हुआ तो 1746 में यहाँ भी French और इंडिया में, French और British में वॉर शुरू हो गया, जिसमें जिसका जो वॉर का जो तत्कालिक कारण था कि जहाँ इंडिया में जो शुरू हुआ उसकी वजह थी कि बार्नेट था, वो क्या किया कि इसका British जनरल था बार्नेट, उसने कुछ French शिप को जो है कब्जा कर लिया। French शिप को जो है कब्जा कर लिया, तो जिस जिसकी वजह से डुप्ले था उस वक्त गवर्नर भारत का, French का डुप्ले गवर्नर था, उसने क्या किया कि वहाँ के मॉरिशस के गवर्नर से जो ला बोडेनिस था, ला बोडेन कहा जाता है, उससे मदद मांगा और दोनों ने मिलकर लड़ाई किया और जो है से मद्रास को जो है 1746 ईस्वी में मद्रास पे कब्जा, जो कि अंग्रेज़ों का पार्ट था, उस पर कब्जा कर लिया ये डुप्ले ने। तो इस लड़ाई में डुप्ले, इस French जो है, डुप्ले एक अच्छा शासक था, तो ये लड़ाई शुरू हो गई। उसके बाद क्या हुआ कि इस लड़ाई में जो महत्वपूर्ण था वो सेंट थोमे की लड़ाई थी। सेंट थोमे की लड़ाई हुई थी इसी में। इसमें जो है से महफूज खान और के French कैप्टन था पैराडाइज, उसके बीच में महफूज खान जो है से आया था, वो अनवर अनवरुद्दीन ने उसे भेजा था। तो महफूज खान आया और पैराडाइज से लड़ाई हुआ सेंट थोमे में, जिसमें पैराडाइज ने महफूज खान को हरा दिया। और उसके बाद ये हो गया कि छोटी सी भी सेना अगर यूरोपियन सेना है तो अच्छे खासे भारतीय सेना को वो हरा सकती है। और क्या नाम है कि वो एक ऑर्गेनाइज्ड आर्मी थी उन लोगों की, तो इस वजह से French जो है इसमें विक्टोरियस ज़्यादा रही। उसके बाद जो है इसके बाद ट्रीटी ऑफ एक्सला शपेल साइन हो गया वहाँ सत्रह सौ अड़तालीस में। सत्रह सौ अड़तालीस में treaty treaty of Aix la Chapelle की वजह से Carnatic war रुक गया, French Anglo-French war रुक गया ऑस्ट्रियन सक्सेशन का, जिसकी वजह से फर्स्ट Carnatic war भी रुक गया। जिससे क्या हुआ कि मद्रास जो है इससे यहाँ इंडिया में मद्रास जो है इंग्लिश इसको वापस मिल गया इंग्लिश को। और जो है से अमेरिका का कुछ कब्जा जो है इस वॉर में कब जो French का पार्ट था उसने ब्रिटेन ने कब्जा कर लिया था, वो वापस मिल गया French को। तो इस वॉर से ये हो गया। इसमें आपको दो क्वेश्चन जो है, दो तीन क्वेश्चन महत्वपूर्ण है कि इस वार में कौन था। तो फर्स्ट Carnatic war जो है सत्रह सौ छियालीस सत्रह सौ अड़तालीस में हुआ और इस वार की वजह थी कि ऑस्ट्रेलियन वार ऑफ सक्सेशन शुरू हो गया था वहाँ। और सबसे जो महत्वपूर्ण वजह थी कि वार्नेट जो था इंग्लिश कैप्टन, उसने French शिप्स को कब्जा कर लिया, जिसकी वजह से डुप्ले जो है उस वक्त गवर्नर था French का, उसने सत्रह सौ छियालीस में मद्रास पे कब्जा कर लिया मॉरिशस के गवर्नर से हेल्प लेकर लाबोडेन से। और उसके बाद एक क्वेश्चन आता है कि ट्रीटी ऑफ कौन से ट्रीटी फर्स्ट Carnatic war के बाद साइन हुई थी, तो ट्रीटी ऑफ एक्सला सपेल साइन हुई थी। आप डेट देख सकते हैं, जिस टाइम खत्म होता है उसी टाइम ट्रीटी साइन हुई, तो सत्रह सौ अड़तालीस में ट्रीटी ऑफ एक्सला शपेल साइन हुआ। उसके बाद आ जाता है second Carnatic war. Second Carnatic war जो है तुरंत शुरू हो गया, वो 1748 में ख़त्म हुआ। और सत्रह सौ उनचास में हुआ क्या कि जो हैदराबाद का जो नवाब था आसफ जहाँ, 1748 में उसकी डेथ हो गई। उसकी जब डेथ हो गई तो हैदराबाद में जो उथल पुथल मच गया गद्दी के लिए, और उसका बेटा नासिर जंग जो है वो गद्दी पे बैठ गया, जिसको अपोज किया मुजफ्फर जंग, जो कि उसका पोता था, असफ जहाँ का पोता था मुजफ्फर जंग, उसने अपोज किया। और French जो है इसमें मुजफ्फर जंग का साथ दिया, French ने मुजफ्फर जंग का साथ दिया और इंग्लिश ने नासिर जंग का साथ दिया। इसी तरह से यहाँ भी हो गया, कर्नाटक में भी। कर्नाटक में क्या हुआ कि यहाँ के भी नवाब जो है डेथ कर गए। यहाँ के जब नवाब डेथ कर गए तो अन, अनवरुद्दीन जो है गद्दी पर बैठा। अनवरुद्दीन उसका बेटा गद्दी पे बैठा, लेकिन अनवरुद्दीन का जो खिलाफ था दोस्त अली, दोस्त अली उसके प्रतिद्वंदी था, उसका बेटा जो था चंदा साहेब, वो अपोज किया कि हम जो है से गद्दी पे बैठेंगे और दोनों में युद्ध छिड़ गया। इसमें जो है French क्या किया, चंदा साहेब का साथ दिया और British ने अनवरुद्दीन का साथ दिया। तो यहाँ पे क्या किया कि मुजफ्फर जंग और चंदा साहेब और French आर्मी ने मिलकर अनवरुद्दीन को सत्रह सौ उनचास में अंबूर में मार दिया। मार दिया तो उसके बाद क्या हुआ कि फिर क्लाइव जो है, जो British जनरल था क्लाइव, क्लाइव ने क्या किया कि एक षड्यंत्र रचा और उसको चंदा साहब को फंसाया। चं, तो चंदा साहब को जब फंसाया तो चंदा साहब उस जाल में फंस गया और आखिरी में चंदा साहब को जो है मोहम्मद अली, आखिरी में French इंग्लिश जो है वो विक्टोरियस साबित हुई और मोहम्मद अली को जो है इस पे बैठा दिया गद्दी पे, कर्नाटक के गद्दी पे मोहम्मद अली को बैठा दिया और मोहम्मद अली ने चंदा साहब को सत्रह सौ बावन में एक्सक्यूट कर दिया, मतलब उसको जो है फांसी पे चढ़ा दिया, मार दिया, एक्सक्यूट कर दिया और खुद जो है सत्ता पे, कर्नाटक के सत्ता पे एक अंग्रेज का ये प्रतिनिधि बनकर बैठ गया। उसमें जो है ट्रीटी ऑफ पौंडीचेरी साइन हुआ सत्रह सौ चौवन में। युद्ध जब खत्म हुआ सत्रह सौ चौवन में ट्रीटी ऑफ पौंडीचेरी। तो ये सेकंड Carnatic war था कि कैसे शुरू हुआ और इसकी वजह क्या थी। ये जो है अपने अपना ये इस्टेब्लिश करना चाह रहे थे, सत्ता इस्टेब्लिश करना चाह रहे थे, दखल देना चाह रहे थे। दोनों डुप्ले जो है चाह रहा था कि किसी तरह जो है इसमें ये कर दें, भारत में अपनी जो है French सत्ता को <coughs> सॉरी स्थापित कर लें। तो ये जो है सेकंड Carnatic war का ये रहा कि सेकंड Carnatic war सत्रह सौ उनचास से चौवन तक चला। आपको जो है क्वेश्चन जो पूछा जाएगा, French ने जो है किसका साथ दिया, तो मुजफ्फर जंग का, इंग्लिश ने, ने नासिर जंग का, और इधर कर्नाटक में अनवरुद्दीन का साथ दिया था British ने, और चंदा साहब का जो है French ने दिया था। और सत्रह सौ उनचास में अनवरुद्दीन को मार दिया गया और उसके बाद ट्रीटी ऑफ आखिरी में पौंडीचेरी साइन हुआ, जिसमें ट्रीटी ऑफ पौंडीचेरी में जो है दोनों में एक ट्रीटी हो गई, यह खत्म हो गया सेकंड Carnatic war. इसके बाद ट्रीटी ऑफ पौंडीचेरी के बाद क्या हुआ, ये जो है British को लगा कि जो है से उसकी बेइज्जती हो गई और डुप्ले जो है से वो सही नहीं कर रहा है French के लिए, French जो है से इससे डुप्ले की नीति से प्रभावित हो रहा है, French को नुकसान पहुंच रहा है, इसलिए French को सत्रह सौ चौवन में जो है डुप्ले को French ने वापस बुला लिया, फ्रांस ने वापस बुला लिया गया और उसकी जगह पे जो है गोडियो को भेज दिया गया। गोडियो जो है नया गवर्नर आ गया, गोडियो French इसके जगह पे, डुप्ले की जगह पे सत्रह सौ चौवन पे। और ये भी एक कहा जाता है कि गलती थी फ्रांस की डु, डुप्ले को बुलाना, क्योंकि डुप्ले जो था, डुप्ले जो था एक डुप्ले जो था वो बहुत योग्य योग्य था, योग्य जनरल था और योग्य गवर्नर था, उसको बुलाना जो है फ्रांस की एक गलती थी सेकेंड Carnatic war के बाद। तो ये था डुप्ले सेकेंड Carnatic war. उसके बाद जो है थर्ड Carnatic war स्टार्ट होता है। तो थर्ड Carnatic war जो स्टार्ट होता है वो होता है आपको सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ तिरसठ में। ये सेवन इयर्स वार जो शुरू हुआ था वहाँ क्या नाम है सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ में यूरोप में, जिसकी वजह से जो है यहाँ भी French और British, आपको पता ही है कि जब कभी कहीं शुरू होता था फिर French और British आपस में लड़ने लग जाते थे। तो थर्ड Carnatic war जब शुरू हुआ भारत में सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ तिरसठ में, इसमें क्या किया सत्रह सौ संतावन में फ्रांस ने काउंट दलाली को, सत्रह सौ संतावन में काउंट दलाली को भारत भेजा फ्रांस का गवर्नर बनाकर French. तो उसने आते ही क्या किया, सेंट डेविड जो है, जो कि British का किला था, उसको जीत लिया। सेंट डेविड को जीत लिया फ्रांस, जिससे British काफ़ी नाराज़ हो गया। और उसके बाद जो है से British सेना ने 22 जनवरी, जो एक सबसे महत्वपूर्ण युद्ध था 1760 में, ये बैटल ऑफ वांडीवास, वांडीवास जो तमिलनाडु में पड़ता है, बैटल ऑफ वांडीवास हुआ बाईस जनवरी सत्रह साठ को। उसमें जो है से फ्रांस की हार हुई। उस वक्त जो है अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कर रहा था आरकूट, आरकूट के इसमें अंडर में अंग्रेजी सेना थी और काउंट दलाली था जो है French का, दोनों में ही हुआ। और वांडीवास पे जो है French की हार हुई। और उसके बाद कहा जाता है कि भारतीय सत्ता, भारतीय राजनीति में French का अंत हो गया और फ्रांस जो है यहाँ से जो है बुढ़िया बिस्तर समेट कर उसको जाना पड़ा। ट्रीटी ऑफ पेरिस हुआ सत्रह सौ तिरसठ में, सत्रह सौ तिरसठ में ट्रीटी ऑफ, उसके बाद जो थर्ड Carnatic war खत्म हुआ, सेवन ईयर वॉर खत्म हुआ, तो ट्रीटी ऑफ पेरिस साइन की गई। ट्रीटी ऑफ पेरिस में क्या हुआ कि उसको जो है से पौंडीचेरी जो है से French को, पौंडीचेरी जो है आपको मैं लिख देता हूँ, पौंडीचेरी फ्रांस को जो है वापस दे दी गई, लेकिन उसको जो है कहा गया कि आप इसको जो है किलाबंदी नहीं कर सकते हैं। तो ये था थर्ड Carnatic war. और यहाँ से जो है से French का जो है से French ये ख़त्म हो गया भारत में प्रभाव, और इंग्लिश जो है अपना पूरी तरह से भारतीय राजनीति में हावी हो गया और वो अपना साम्राज्य फैलाने में भारत में कामयाब हो गया। कहा जाता है कि अठारह सौ अठारह ईस्वी तक फ्रांसीसी और अंग्रेजों में थोड़ा बहुत रहा था संघर्ष, लेकिन जो है इसकी जो वास्तव में जो है सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में ही जब अंग्रेज ने फ्रांस को, फ्रांसीसियों को परास्त कर दिया और अपनी जो है सुपरमेसी साबित कर दी, और जो है वहाँ से सत्रह सौ तिरसठ में ही जो है मेन जो है French जो है ख़त्म हो गया। सत्रह सौ तिरसठ के बाद खत्म हो गया ट्रीटी ऑफ पेरिस के। सत्रह सौ साठ ही समझिए आप, सत्रह सौ साठ जब वांडीवास का युद्ध हुआ उसी टाइम वांडीवास का युद्ध इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे कि वांडीवास का युद्ध कब हुआ, तो बैटल ऑफ वांडीवास जो है बाईस जनवरी सत्रह सौ साठ, और उसमें जनरल थे अंग्रेज की तरफ से आरकुट और काउंट दलाली French की तरफ से थे। तो ये था दोस्तों आज का जो है आपका second lecture Anglo French war, Anglo French war, तो आप इसको देख लेंगे। यहाँ से जो है से आपको सारे क्वेश्चन मैंने इसमें इंक्लूड कर दिए हैं। इस टॉपिक से जो भी क्वेश्चन बनते हो आपके सारे क्वेश्चन इस लेक्चर से आपका हो जाएगा, आपका एक भी क्वेश्चन यहाँ से नहीं छूटेगा इस टॉपिक से। तो thank you दोस्तों।